आ चुका है वर्ल्ड। तो गाइस आ चुका है वर्ल्ड क्रिकेट 2021। अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है, नहीं खेला है, तो जाइए प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, आप अभी खेल सकते हो। और यहाँ पे इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Real Cricket 20 का नया अपडेट। गाइस नया अपडेट आया है, आपको पता ही होगा शायद से, आपके प्ले स्टोर पे दिख रहा होगा, चाहे कोई भी स्टोर आप यूज़ करते हो उसमें दिख रहा होगा ऐप अपडेट के बारे में। लेकिन अगर आपको नहीं पता है तो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे बड़ी बात है इस अपडेट के बारे में जो निकल कर आ रही है, सो ये है कि Real Cricket 21 के 4.1 वर्जन में आपको बहुत सारे बग्स मिल रहे थे। बग्स, क्या आप बग्स समझ रहे हैं? अगर नहीं समझ रहे तो मैं बता देता हूँ। जैसे कि देखिए, ये गेंद फेंका है, उधर फील्डर है, तो फील्डर बाउंड्री लाइन पे जाके पकड़ता था, जबकि उसको पहले ही पकड़ लेना चाहिए था बॉल। ऐसे ऐसे कुछ, अ, मतलब खराबी थी गेम में, उसको बग्स कहते हैं। और ऐसे बग्स आ रहे थे, तो वो बग्स को इम्प्रूव कर दिया गया है, उसको हटा दिया गया है, गेम को इम्प्रूव कर दिया गया है, काफ़ी हद तक बढ़िया कर दिया गया है। अगर आपको नहीं पता कि आपका गेम फिर भी वैसा ही लैगिंग वैगिंग प्रोसेस अभी भी जारी है, तो आप जाके अपडेट कर लीजिए, वह काफ़ी हद तक सुधर गया है। और ये अपडेट काफ़ी बेहतर लगा मुझे, इसीलिए मैंने चाहा कि आपको शेयर करूं। और ये अपडेट के बाद ये गेम बहुत बढ़िया लग रहा है, बिल्कुल क्रेज़ी लग रहा है। मैं आपको अपने मोबाइल स्क्रीन पे लेके जाता हूं कि कैसा ये अपडेट आया है। तो सबसे पहले आपको मैं अपना मोबाइल स्क्रीन खोल लेता हूँ। आपको दिख रहा होगा शायद से कि प्ले स्टोर में मैं दिखाता हूँ आपको कैसा अपडेट आया है, अपडेट सही है कि नहीं। यहाँ पे ये सर्च करना है Real Cricket, मैंने सर्च कर लिया। आप देखिए टॉप पे यही आ रहा है अपडेट, मैंने डाउनलोड किया हुआ है, मुझे अपडेट दिखाई दे रहा है। इवेंट है इसमें 90% ऑफ का एक इवेंट है, मैं इस पे भी इंफॉर्मेशन लेकर आऊँगा। अगर आपको पता चल रहा है खुद से तो कर लीजिए। देखिए यहाँ पे आपको लिख रहा है updated R C L P jerseys, updated squad, improved stability. तो मैंने आपको बताया ही इम्प्रूव्ड स्टेबिलिटी और बग फिक्सेस। भाई बग को फिक्स किया जो कि बहुत बड़ी बात है। गेम इम्प्रूव हो रहा है और ये बहुत बड़ी बात है। और आपको बता दूं ये गेम का बहुत जल्द ही आने वाला है, लेकिन मैं इसकी गारंटी नहीं लेता कि कितनी जल्दी आ रही है, लेकिन हाइडोस 380 का गारंटी मैं ले रहा हूं दोस्त कि हाइडोस 380 जल्द आ जाएगी। और इसका ऑफिशियल वेबसाइट में ये दिख चुका है। अगर आप हाइडोस 380 खेलना चाहते हो तो नीचे आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मैं अगली वीडियो बिल्कुल कल लेकर आऊँगा, सुबह ताज़ा ताज़ा वीडियो, और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक प्रोवाइड कर दूंगा आपको, उम, कैसे आप लोग यार हाइडोस 380 खेल सकते हो या फिर कितना दिन में आने वाला जो भी है सब कुछ उसी में दे दूंगा। तो दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो सही लगी होगी।
और ऐसी जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं क्रिकेट से रिलेटेड अपडेट लेता रहता हूँ। और आपको अगर अच्छा लगा होगा वीडियो तो चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। बेस्ट क्रिकेट गेम्स पे मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो बेस्ट हंड्रेड गेम्स पे मैं वीडियो बना रहा हूँ दोस्त, तो वो वीडियो को मिस मत करना। वो वीडियो दो तीन दिन में मेरी आ जाएगी, तो वो वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करना। वो वीडियो एकदम बहुत बड़ी है, क्योंकि आप सब बकवास बकवास गेम डाउनलोड कर लेते हो, तो हंड्रेड गेम्स लेकर आ रहा हूँ, चिंता मत करना।